तो एग्जिट पोल के आंकड़े आ चुके हैं। मेरे साथ इस वक्त Chhattisgarh के पूर्व मुख्यमंत्री, बीजेपी से वरिष्ठ नेता Ramansingh मौजूद हैं। एग्जिट पोल के आंकड़े को क्या बीजेपी एग्जैक्ट पोल मान रही है?
मैं इसको एक रुझान जो दिख रहा है उसका अनुमान बोल सकता हूँ कि रुझान दिख रहा है भाजपा किस दिशा में जा रही है और 15 सीट से बढ़ते बढ़ते भारतीय जनता पार्टी आगे बढ़ के 46 और 48 सीट 48 सीट तक पहुंचते हुए दिख रही है। इसका मतलब है बीजेपी का ग्रोथ जो हुआ है और घोषणा पत्र का जो असर हुआ है, जब ये वोटों की गिनती होगी तो जो कठिन सीट दिखा रहे हैं कांग्रेस के पक्ष में, वो सीट भी बदलेगी और भारतीय जनता पार्टी बावन से पचपन सीट पे आके रुकेगी और कांग्रेस पैंतीस, छत्तीस और अड़तीस में आके रुकेगा। मैं आज आपको बता देता हूं कि तीन तारीख को जब गिनती हो जाएगी तो ये बात स्पष्ट हो जाएगा।
जिसको आप रुझान बता रहे हैं, उन रुझान के नतीजों के आते ही आपको प्रेस कॉन्फ्रेंस करना पड़ गया। बीजेपी लगातार ये कह रही है कि हम छत्तीसगढ़ में सरकार बनाने जा रहे हैं। एग्जिट पोल के जो आंकड़े आए हैं, बहुमत के आसपास हैं आप। ये जो क्लोज फाइट है, इसमें बीजेपी पीछे रह गई, क्या इस पर भी थोड़ी देर पहले चर्चा हुई है, बैठक हुई है आलाकमान से?
नहीं, चर्चा और बातचीत की ज़रूरत नहीं है। जो बहुत नेक टू नेक फाइट दिखा रहे हैं और जो कम मार्जिन से जीतते और हारते दिखा रहे हैं, ये तीन तारीख को क्लियर हो जाएगा और ये रुझान भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में रहेगा और भारतीय जनता पार्टी निश्चित रूप से छत्तीसगढ़ में पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनाएगी।
अक्सर जब क्लोज फाइट होता है तो रिजॉर्ट पॉलिटिक्स सामने आ जाता है। इस बार भी क्या रिजॉर्ट पॉलिटिक्स छत्तीसगढ़ में देखने को मिलेगा?
मुझे नहीं लगता हमारे लोग हमारे साथ रहेंगे। जिनको डर है वो कहीं बाहर ले जाने की चिंता करने लगेंगे, पर भारतीय जनता पार्टी को एक एक विधायक पे भरोसा है।
कितनी सीटें आप दे रहे हैं आज एग्जिट पोल आने के बाद?
आज मैं बोल सकता हूँ बावन से पचपन सीटों पे जाके बीजेपी रुकेगी।
और Ramansingh फिर से मुख्यमंत्री बनेंगे?
अब मुख्यमंत्री बीजेपी का बनेगा।